Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
समण संघ। समण संघ एक बहुत बड़ा परिवार है क्योंकि लगभग 120 करोड़ लोग समन हैं जो पूरे भारत में अपने आप को गर्व से, गारव से कह सकते हैं कि वो समन है। अगर आज के समय पहचान की जाए तो जो वमन नहीं है, जो वामन नहीं है, जो ब्राह्मण नहीं है, वो व्यक्ति सारे के सारे समन है। समन शब्द का जब जिक्र आता है या कोई समन संगी ये कहता है कि मैं समन हूँ, मेरा धम्म समन है, मेरा कम, मेरा कार्य समन है, मेरा वर्ग समन है, जिसको आप जाति कहते हैं वो भी मेरा समन है, प्राचीन से मेरी पहचान समन है, मैं जन्मजात समन हूँ, तो ऐसे व्यक्ति जिन्होंने कभी समन का नाम नहीं सुना वो व्यक्ति असमंजस में आ जाते हैं कि ये क्या चीज़ आ गई, क्या है और ये भारत में अचानक क्या चीज़ हमें बताई जा रही है। जो लोग वीडियो देखते हैं, पोस्ट देखते हैं, सुनते हैं, हमारे प्रचार प्रसार जाते हैं, हम संगति लगाते हैं, संगतियों को फोटो वीडियो जाते हैं, अधिकतर लोगों को समन शब्द के बारे में जानकारी है ही नहीं। यानी कि वो प्राइमरी स्टेज जो सबसे पहली किसी विचारधारा का मूवमेंट का जो शुरुआत होती है, जो आरंभ होता है, वो उस विचारधारा का मूवमेंट के उसके नाम से होता है कि विचारधारा का नाम क्या है। पर हमारे जो लोग हैं समन नाम की विचारधारा को भूल चुके हैं। ऐसा नहीं है कि उस विचारधारा को भूल चुके हैं, उस विचारधारा के नाम को भूल चुके हैं। जो वो आइडियोलॉजी है, जो वो आइडिया है, जो वो जीने की पद्धति है, जो हमारी लिविंग सिस्टम है, उसका नाम भूल चुके हैं। और ऐसा भी नहीं है कि पूरी तरह से भूल चुके हैं। दरअसल किसी चीज़ को भुलाना हो तो तीन तरह से हम इस्तेमाल करते हैं। पहला, उसको पूरी तरह से ख़त्म कर दिया जाए, जड़ से ख़त्म कर दिया जाए, जैसे सम्राट अशोक के, सम्राट अशोक के बनाए हुए शिलालेख, बनाए हुए जितने भी बुद्ध के आश्रय मंदिर या जितने भी जानवरों के आश्रय अस्पताल वगैरह थे, वो सारे के सारे तोड़े गए और ज़मीन में दबाए गए, मिटाए गए, और आज के समय भी उनको बहुत ज़्यादा क्रश किया जाता है, चूर्ण बनाया जाता है उनका। तो उसको बोलते हैं विचार को ख़त्म करना। जो भिक्खु हैं, भिक्खुओं को ख़त्म किया गया, मारा गया, ताकि वो विचार को स्प्रेड ना कर सकें। तो पहला तरीका होता है उस साहित्य को, साहित्य चलाने वाले को, उस तरह के मनुष्य को, उनके चिन्हों को पूरी तरह से ख़त्म करना। दूसरा तरीका होता है अगर ख़त्म ना कर सकें तो उस पर अपनी मोहर लगा दी जाए, उस पर अपना नाम लिख दिया जाए।
उसमें ये कहा जाए कि ये हमारा ही है और उसका साहित्य लिखा जाए दोबारा से, उसकी बातें बदली जाएं और उसको सबको अच्छी तरह से अपना बताया जाए, हर बात को अपना बताया जाए। ये दूसरा तरीका होता है ख़त्म करने का। जैसे सारे के सारे जितने भी मंदिर थे, जो मन के दर्द को दूर करने वाले स्थान थे, जो सारे के सारे श्रमण लोगों ने बनाए, वो बाद में मंदिर की जगह मंदिर के नाम से आए और उनमें अपना ही साहित्य, अपनी ही बात, अपना ही पुराण, अपनी ही कथाएं लिख दी गई, बता दी गई और कथाओं में डाली गई। और तीसरा तरीका होता है, अगर मिटा ना सकें, अपनी मोहर ना लगा सकें, फिर भी लोगों को याद रहे, तो उसमें भ्रम पैदा कर दो, उसमें मिक्स कर दो उसको, उसमें गड़बड़ घोटाला कर दो, उसमें कुछ ना कुछ ऐसा कर दो कि ना उनका रहे ना अपना रहे। जब अपना कहना हो तो अपना दावा, और जब उनका हो तो अपना दावा मिक्स करके। तो मिक्स किया गया, मिक्स करने में साहित्य को मिक्स किया गया। जो मंदिर के अंदर बुद्ध की या समण संतों की या जो सती माताओं की स्टैचू और मूर्तियां थीं उनको अपना बताया गया। जो चिन्ह थे, जो सारे के सारे, कहीं धम्मचक्र था, कहीं शंख था, कहीं तिलक था, कहीं अलग-अलग तरह के जो चिन्ह थे वो सारे अपने बताए गए, मिक्स किए गए। तो ये तीन तरीके होते हैं जब हम किसी आइडियोलॉजी को, किसी विचार को हाईजैक करते हैं, बदलते हैं, अपने फेवर में करते हैं। और इसका ना अच्छा मानना है ना बुरा मानना है, क्योंकि सारी दुनिया में जय और विजय, हर एक व्यक्ति चाहता है कि कुछ काम ना करना पड़े, दूसरे लोग काम करें और मैं बैठ के खाऊं। इसको जीत बोलते हैं, इसको विजय बोलते हैं। यही झगड़ा है, चाहे वो युद्ध करके हो, चाहे वो मल्टीनेशनल कंपनी बना के हो, चाहे वो लूट खसोट करके हो, चाहे आडंबर पैदा करके हो, चाहे मूर्ख बना के हो, चाहे वो मिक्सिंग करके हो, किसी भी तरीके से दूसरे आदमी की मेहनत हमें बिना मेहनत के प्राप्त हो, हमें मेहनत ना करनी पड़े, या हम सरल काम करें बिना मेहनत कर, बाकी लोग ज़्यादा मेहनत का काम करें और हम उनका बैठ के खाएं। ये झगड़ा पूरी दुनिया में चलता है। तो ये तीन तरीके इसमें अपनाए जाते हैं जो विचारधारा को हाईजैक करके, बेसिकली विचारधारा हाईजैक करने के बाद वो लोग हाईजैक हो जाते हैं और फिर उनका जब अपहरण हो जाता है तो वो हमारे लिए काम करते हैं, या हम कह सकते हैं कि उनको हमने गुलाम बना लिया। गुलाम बनाने के बहुत सारे तरीके, पैरों में हाथों में जंजीर बांध के गुलाम बना लें, या उसके मन को कब्जे में करके उसके मन में अपनी बात भर के उसको मन से गुलाम बना लें, या किसी को आदत डाल के, गलत गलत आदत डाल के, गंदी गंदी आदत डाल के, शराब, जुआ, अफीम, औरत, व्यभिचार, ये सब आदत डाल के उसको हम अपना गुलाम बना लें। मतलब गुलाम बनाने से है तरीका कुछ भी हो सकता है। तो ये विचारधारा का आइडिया आता है। ये विचारधाराएं जब जब चलती हैं तो भारत के अंदर समण शब्द के विचारधारा को मिक्स किया गया, समण से श्रमण किया गया। समण विचारधारा के जो संत थे उनको वमण बताया गया, उनका अवतार घोषित किया गया। जो महाश्रमण बुद्ध थे या जो महाश्रमण महावीर थे या जो और संत थे, जितने भी संत बाद में आए, उनका अवतार, अवतार का मतलब होता है अब माने नीचे और तार माने उस जैसा, यानी कि एक डिग्री नीचे, दो डिग्री नीचे अवतार बनाए गए, ताकि वो लोग अपने हो जाएं, उन पे अपनी मोहर लग जाए, उनकी विचारधारा अपनी विचारधारा हो जाए। इस करके उनका नाम मिक्सिंग किया गया, उन पे कब्जा करके मोहर लगाई गई। और जहां हो सके नालंदा जैसे जो लाइब्रेरी थी, जो यूनिवर्सिटियां थीं, या सारी यूनिवर्सिटियां जितनी भी थी, चाहे वो मथुरा में थी, चाहे वो कुरुक्षेत्र में थी, चाहे वो बद्रीनाथ में थी, चाहे वो प्रयागराज में थी, चाहे वो बनारस में थी, वो सारी यूनिवर्सिटियाँ जलाई गईं, हटाई गईं, बदली गईं, ख़त्म की गईं। पर अगर लोग चाहें और लोग समझें तो एक झटके में वो वापस आ सकती है। डॉक्टर Ambedkar की सारी किताबें पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। एक लाइन पढ़ लीजिए बस कि दो लोगों का झगड़ा है जिनमें एक को श्रमण कहते हैं और एक को ब्राह्मण कहते हैं। ये संस्कारित नाम है, यानी बदले हुए नाम है। जैसा कि मैंने बताया कि बदलकर कब्जा किया जाता है, तो समण को श्रमण कर दिया और वमण को ब्राह्मण कर दिया। डॉक्टर Ambedkar ने बताया। तो जो डॉक्टर Ambedkar के अनुयायी हैं और जो उनको मानते हैं, उनको एक झटके में ये बात समझ में आ जानी चाहिए कि समण संघ श्रमण संघ है। श्रमण जो श्रमण संस्कृति है या समण संस्कृति है, दोनों एक चीज़ हैं और ये वही संघ है। तो डॉक्टर Ambedkar के अनुसार ये संघ श्रमणों का या समणों का है, जैसा उन्होंने कहा वैसा ही है। तो संस्कृति या संखति या कल्चर एक साथ वापस आ जाती है। फिर आपको समण रटने की आवश्यकता नहीं है। आप कह सकते हैं कि श्रमण ही समण है, पर अर्थ बदले हुए हैं। क्योंकि मैंने अभी बताया आपको कि हर व्यक्ति चाहता है कि मेहनत कोई और करे, खाएं हम। हर व्यक्ति चाहता है उसके बच्चे मेहनत ना करें, दूसरे के बच्चे मेहनत करें, खाएं हम। ये मनुष्य की प्रवृत्ति है, ये सिस्टम चलता है। तो समण का श्रमण किया गया। समण का श्रमण इसलिए किया गया ताकि उनके दिमाग में ये बात डाली जा सके कि भाई तुम श्रम करने वाले लोग हो। पाली के अंदर, पुरानी किताबों के अंदर श्रम नाम का कोई शब्द ही नहीं है, कोई शब्द नहीं है, क्योंकि शय नहीं है, षटकोण वाला शय नहीं है और आधा रे नहीं है, और भी कई सारे शब्द हैं। तो जब श्रम जो शब्द है वो है ही नहीं तो उसका अर्थ भी नहीं है, तो नया अर्थ गढ़ा गया। श्रम शब्द गढ़ा गया, श्रम से श्रमिक गढ़ा गया और श्रमिक से श्रम करने का कहा गया कि ये श्रम माने होता है मेहनत मजदूरी करने वाले, मेहनत करने वाले वर्कर लोग हैं। मतलब एक झटके में ही समण से श्रम करके हमको सिर्फ ये कहा गया कि हम मेहनत करने वाले लोग हैं।
हमें सिर्फ काम करना है, हमको राजा नहीं बनना है, हमको सेनापति नहीं बनना है, हमको एजुकेटर नहीं बनना है, हमको प्रोफेसर, इंजीनियर, डॉक्टर या साइंटिस्ट नहीं बनना है, जज वकील नहीं बनना है, शासक नहीं बनना है, देश विदेश नहीं जाना है, हमको सिर्फ श्रम करना है। ये वही व्यवस्था है जिसको भारत के अंदर चार भागों में बांट के बताई जाती है कि कुछ लोग सिर्फ जो काम करेंगे वो बताने का काम करेंगे, पोथी पत्राओं का काम करेंगे, कुछ लोग काम करेंगे वो सिर्फ हथियारों का काम करेंगे, लड़ने मरने का काम करेंगे, उनके लिए जो पोथी पत्रा वाले हैं। और कुछ लोग सिर्फ काम करेंगे तो व्यापार का काम करेंगे और व्यापार का लाभ ऊपर वाले पोथी पत्रा वालों को या जो हथियार रखने वाले लोग हैं, लड़ने वाले, उनको देंगे और बाकी सब लोग काम करेंगे। तो एक झटके में ही पूरी सभ्यता के लोगों को मजदूर बना दिया और लोगों ने स्वीकार भी कर लिया। बनाने वाले की गलती नहीं है, बनाने वाला तो चाहता है, सभी चाहते हैं कि मेहनत ना करनी पड़े और दूसरे लोग काम करके हमें दें, पर मानने वालों की गलती है। आप अगर बनाने वालों की गलती कहोगे तो आप अंधेरे में हो, आप लड़ाई से भाग रहे हो, आप जागरूकता से भाग रहे हो, आप लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हो। क्योंकि जब बार बार आप ये कहते हो कि हमको ऐसा बनाया गया, हमको श्रमिक बनाया गया, हमको चौथे वर्ण में रखा गया, हमको सिर्फ मजदूर बनाया गया, हमको castsystem में डाला गया, हमारी बेइज्जती की गई, तो करवा क्यों रहे हो? उस सिस्टम में पड़े क्यों हो? किसने एडॉप्ट किया? क्यों आपने माना? किसी ने आपको कह दिया और आपने मान लिया, तो गलती बनाने वाले की नहीं है, गलती बनने वाले की है। और ख़ास तौर से जब संख्या बल में बहुत ज़्यादा हो तो बड़ी गलती है। इसलिए दूसरों को दोष नहीं देना चाहिए। समण संघ यही सिखाता है कि आपने दूसरे लोगों को दोष नहीं देना है, अपनी तरफ देखना है कि आपके अंदर क्या कमी है और क्या कमी नहीं है। तो दो विचारधाराओं का सीधा सीधा टकराव है और जीवन भर रहेगा। ये विचारधारा पूरी दुनिया में चलती हैं। कुछ लोग मेहनत करने वाले हैं और कुछ लोग उनकी मेहनत पे फोकट में खाने वाले हैं। ये झगड़ा है और कोई झगड़ा नहीं है। तो जब समण संघ दोबारा से एस्टाब्लिश हुआ, दोबारा से निकल के बाहर आया, दोबारा से इस पर काम आरंभ हुआ, इसकी स्पीड बढ़ने लगी, इसके पुराने नियम बाहर आने लगे, छोटे छोटे नियम, बड़े बड़े मज़ेदार नियम, चंदा ना लेना है ना देना है, नेता ना कोई रहेगा, ना पहले था और ना ही कोई नेता बाद में बनेगा। किसी व्यक्ति की यहाँ ना पहले चली है, ना अब चलेगी और ना बाद में चलेगी। कोई व्यक्ति यहाँ स्थापित होगा नहीं। ना माला पहले पड़ी गले में, ना अब पड़ेगी, ना बाद में पड़ेगी। ना यहाँ कोई मंच लगेगा, ना पहले लगा, ना अब लगा, ना बाद में लगेगा। सारे बराबर हैं, पहले भी बराबर थे, अब भी बराबर हैं, बाद में भी बराबर रहेंगे। यहाँ जितने भी लोग हैं वो संघ का आदेश मानेंगे, किसी व्यक्ति का आदेश नहीं मानेंगे। व्यक्तियों के समूह का जो हाउस के अंदर बहुमत से पास होगा, पहले भी संघ का आदेश मानते थे, अभी भी संघ का आदेश मानेंगे और जीवन भर संघ का आदेश ही मानता मानते रहेंगे। हमारे यहाँ पंजीकरण ना पहले होता था रजिस्ट्रेशन, ना रजिस्ट्रेशन अब होगा और ना ही रजिस्ट्रेशन जीवन में कभी बाद में होगा। कोई रजिस्ट्रेशन यहाँ ना पहले हुआ है, ना अब होगा, ना बाद में होगा।
पहले भी ये सारा समणों का था, अभी भी इसमें सिर्फ समण ही है और आगे तक भी इसके अंदर समण ही रहेंगे। इसमें समणों के अतिरिक्त किसी आदमी की कभी जीवन में कोई एंट्री होगी नहीं, चाहे कुछ भी हो जाए। ये छोटे-छोटे नियम हैं कि हम राजा के पैरों में ना पहले पड़े, ना हम राजनीति के पैरों में अब पड़ेंगे और ना ही कभी जीवन में हम राजनीति के पैरों में जाएंगे। यानी कि हम राजा के पैरों में या राजनीति के पैरों में नहीं पड़ेंगे, राजनीति हमारे पैरों में रहेगी। जैसे राजा पहले रह जाता था संघ के पैरों में, वैसे ही रहेगा। ये छोटा सा नियम है और ये नियम सारे के सारे इतने मजबूत नियम हैं कि इनको प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट करने के लिए दसवां नियम भी है कि ये नियम कभी बदले नहीं जाएंगे, तो गारंटी है। तो ये छोटे से नियमों का समण संघ है। बाकी नियम और भी पास होते रहते हैं, जो इसको काम चलाते हैं वो धीरे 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 करके हम आपको सब बताते रहते हैं और आगे भी बताते रहेंगे। बाकी समण ग्रंथ के अंदर हैं, आते रहते हैं। तो विचारधारा अच्छी है, नियम अच्छे हैं, लोग अच्छे हैं, जुड़ना चाहते हैं, तो परेशानी कहाँ है? जुड़ क्यों नहीं रहे हैं? स्पीड क्यों नहीं बढ़ रही है? कारण क्या है? कारण यह है कि जब भी कोई विचारधारा क्रांतिकारी यानी कि बदलाव वाली आती है, जो लोगों के वेलफेयर के लिए आती है, जो समता पर आधारित आती है, जो समूह के लिए एक साथ सुखदाई होती है, सुख देने वाली आती है, बहुत से लोगों का विकास करने वाली होती है, बहुत से लोगों को सुरक्षा देने वाली होती है, तो कुछ लोगों को परेशानी होती है। हर समय होती है पूरी दुनिया में, शुरू से लेकर आखिर तक, जब से मनुष्य का करेक्टर, मनुष्य का सोच, मनुष्य का चेतना जब से जागृत हुई है, तब से ये नियम चल रहा है। ये नियम कोई ऐसा नहीं है कि अभी स्टार्ट हुआ है। तो वो लोग, चाहे वो ईसा मसीह के समय में यूरोप में हों, ईसा मसीह ने जब समान, समानता की, प्यार की, करुणा की बात की, तो जो ज्यूज थे, यहूदी थे, उन्होंने मिलकर उनको सूली पर चढ़ा दिया। एक ही फैमिली के लोग थे वो। जो यहूदी थे वही बाद में ईसाई बने और जो ईसाई थे वही बाद में मुस्लिम बने। ये एक ही फैमिली के लोग हैं, एक ही ताऊ चाचा के खानदान के लोग हैं, अलग नहीं है। पर जो ज्यूस थे, वहाँ बताया जाता है कि 104 के करीब वहाँ मूर्ति पूजा होती थी, वहाँ पे औरतों का व्यभिचार था, वहाँ शादियाँ नहीं होती थी, औरतों को उठा के वहाँ ले जाया करते थे, वहाँ शराब पीते थे, वहाँ ब्याज पे पैसा चलता था, वहाँ आडंबर चलता था, वहाँ किसी पत्थर को, जो पत्थर रास्ते मिला उसे उठा के वहाँ उसको गॉड ईश्वर मान के उसकी पूजाएं होती थीं। वहाँ कहीं कोई समानता नहीं थी, कबीले आपस में लड़ा करते थे, खून खराब हुआ करता था। उस सबको शांत करने के लिए वहाँ पर प्यार और करुणा जो ईसा मसीह ने लेह लद्दाख में भिक्खुओं से, श्रमण लोगों से, महाश्रमण लोगों से सीखी, वो वहाँ उन्होंने बताई और उसका वहाँ विरोध हुआ। इतना विरोध हुआ कि जीते जी सूली पे चढ़ा दिया। ये बात पसंद नहीं आई। तो जब भी आप सब लोगों के वेलफेयर की बात करेंगे तो अपने ही लोग विरोध करते हैं, कोई बाहर का नहीं होता है। यही बात जो मोहम्मद साहब है उनके साथ रही, जब उन्होंने वहाँ सबको इस्लाम सिखाया, सबको बराबर सिखाई, सबको एक साथ खा, रहना खाना सिखाया, सबको प्यार मोहब्बत सिखाई, तो उनका भी विरोध हुआ।
खूब विरोध हुआ। यही विरोध यहाँ छब्बीस साल पहले महावीर का और बुद्ध का भी हुआ। बुद्ध पर तो कई हमले हुए। जब उन्होंने सम, समता करुणा मैत्री की बात की, खुद उनके भाई ने ही उनका दुश्मन हो गया, और भी कई लोग दुश्मन हुए, एक राजा दुश्मन हो गया, जगह जगह लोग उनके विरोध में आए और उनके जहाँ वो सिखाते थे वहाँ पर खूब गाली गलौज भी वो करके जाया करते थे। ये होता है, पर वो संघ में थे इसलिए सुरक्षित थे। अगर वो संघ में नहीं होते तो वो भी सूली पर चढ़ जाते, वो भी मार दिए जाते, जैसे ईसा मसीह को मार दिया गया। तो इसलिए जैसे आर्किमिडीज का सिद्धांत है, या जो आपने गैलीलियो का देखा होगा, गैलीलियो ने जब ये कहा कि ये पृथ्वी तो घूमती है और जो सूरज है वो एक साथ रहता है और ये गोल है, गेंद की तरह गोल है, चपटी नहीं है, तो जो अनजान लोग थे, जो धर्म भीरु लोग थे, जो धर्म भीरु लोग थे, उन्होंने उसको चढ़ा दिया फांसी पर। ये जब भी कोई नई बात आती है, क्रांतिकारी बात आती है, उसका अज्ञानी लोग विरोध करते ही हैं। तो क्या समण संघ का विरोध नहीं हो रहा है? बरेली के अंदर बहत्तर मीटिंग लगी हैं और बरेली के अंदर जो लोग समण संघी काम कर रहे हैं वो तेजी से समण संघ में जुड़े और फिर उनको तोड़ा गया, उनको विरोध किया गया और बहत्तर मीटिंग लगी है वहाँ पे एक साल के अंदर, साल हुआ नहीं पूरा, बहुत तेज़ी से वहाँ काम हुआ, तो सारे संगठन विरोध में आ गए। कौन कौन से संगठन? जो धम्म का काम करते हैं, जो बुद्ध की शिक्षाओं को फैलाने का काम करते हैं, जिनको ये शिक्षा दी जाती है कि आपने करुणा, मैत्री, मुदिता, भाईचारा, प्यार, मोहब्बत के साथ काम करना है, वो विरोध में आ गए, वो लड़ने लगे, वो मरने लगे। वो लोग जो सामाजिक संगठन चलाते हैं, वो bamcef चलाते हैं या कोई और संगठन चलाते हैं, वो विरोध में आ गए जो ये कहते हैं कि समाज को जोड़ेंगे। वो लोग विरोध में, राजनीतिक लोगों का तो समझा जा सकता है, पर राजनीतिक लोगों का विरोध क्यों? हम तो राजनीति में कभी ना पहले थे, ना अब हैं, ना ना कभी जाएंगे, पर उनको भी खतरा हो गया, वो भी विरोध में आ गए। और इसका फ़ायदा ये हुआ कि वो सारे विरोधी सिर्फ समण संघ के जो वहाँ संघी थे उनके विरोध में खड़े होके और इकट्ठे होने लगे। चलो इकट्ठे तो हुए, देर सवेर आज इकट्ठे होने की बात करें तो हो सकता है कल को अकल भी आ जाए। इसी विरोध के कारण जगह जगह पूरे भारत में कार्यक्रम लगा रहे हैं लोग। कार्यक्रम लगाने के दो कारण हैं। पहला कारण है कि 24 में सबको एमपी बनना है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनना है, संसद सदस्य बनना है। सब अपना अपना प्रचार प्रसार कर रहे हैं, सब लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं, क्योंकि लोगों को इकट्ठा करेंगे, प्रचार प्रसार करेंगे, उसका फोटो खींचेंगे, उसका वीडियो बनाएंगे, तो जिस पार्टी से उनको एमपी एमएलए बनना है वहाँ वो दावेदारी पेश करेंगे। लिखित फाइल में जाता है लिख के, हमने इतना काम किया, इतने लोग हमारे पीछे इतने प्रस्तावक हैं, तो हमको टिकट दो। तो टिकट के लिए अभी मारामारी हो रही है, तो इसलिए जो संख्या है लोगों की बहुत ज़्यादा मूवमेंट की, वो 24 के लिए बढ़ रही है और अभी बढ़ेगी। तो करेंगे क्या उसमें? तो उसमें समण संघ का भी विरोध है। समण संघ का विरोध इसलिए है क्योंकि समण संघ की आइडियोलॉजी के हिसाब से हम राजनीति में नहीं जाने वाले हैं, हम इकट्ठे हो रहे हैं, हम चंदा नहीं लेते हैं, ना चंदे का धंधा करते हैं, हम व्यक्तिवाद में नहीं हैं, हमारे यहाँ कोई व्यक्ति नहीं है, हमारे यहाँ कोई प्राइवेट लिमिटेड संगठन टाइप का कोई मालिकाना नहीं है, कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है। तो ये ऐसा एक स्ट्रक्चर है जो by the people, for the people, of the people है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की तरह है, लोगों का है, लोगों के लिए है, लो, लो, लोगों के द्वारा है, लोगों ने इसको बनाया है। तो ऐसे स्ट्रक्चर को अगर विरोध नहीं करेंगे तो उनके सारे कार्यकर्ता समण संघ में आ जाएंगे। वैसे भी समण संघ में जो आता है वो पुराना कार्यकर्ता ही आता है, क्योंकि एक दिन में कोई कार्यकर्ता तैयार नहीं होता। कोई कहे कि भाई समण संघ कार्यकर्ता तैयार कर रहा है, समण संघ कोई कार्यकर्ता तैयार नहीं करता, क्योंकि एक कार्यकर्ता को तैयार होने में कई कई साल लग लग जाते हैं, दस दस साल लग जाते हैं। जो ये पके पकाए कार्यकर्ता हैं, जो समझदार कार्यकर्ता हैं, उनको ये समझ में आ रहा है कि संगठन जो होते हैं वो थोड़े से उद्देश्य के लिए होते हैं। थोड़ा सा उद्देश्य क्या है, कहीं F R F I R लिखानी है, कोई एट्रोसिटीज हुई तो लोकल संगठन कोई चाहिए जो वहाँ दस बीस आदमी हो और जो थाने जाके, क्योंकि एफ I R भी नहीं लिखी जाती जब तक आप संघ में नहीं जाओगे, हमारी खास तौर से। या कहीं किसी की हारी बीमारी परेशानी आ गई तो अस्पताल में कोई सोर्स लगानी है, सिफारिश लगानी है, या कहीं किसी का ट्रांसफ़र पोस्टिंग का या कहीं का कोई नौकरी वोकरी का कोई मामला आया तो वहाँ कोई धरना प्रदर्शन करना है, कोई बात करनी है, ये छोटे छोटे लोकल लोकल काम है। या कहीं गवर्नमेंट ने कोई स्टैचू कोई टूटी है तो उसके विरोध में स्टैचू लग जाए तो स्टैचू टूटती रहती है हमारी, बनती रहती है, टूटती रहती है, तो वो लोकल कोई झगड़ा है। या कहीं कोई बुद्ध विहार पे कहीं कोई छोटा मोटा झगड़ा हुआ, या किसी संत मत से, किसी संत से किसी के आश्रम में कहीं कोई बात हुई, ये लोकल है। ये लोकल, ये जो सिस्टम है, लोकल जो परेशानी है, इसको लोकल स्तर पर निपटाने के लिए छोटे मोटे संगठन बनने और उनका काम करना होता है। इसका मतलब उनका जो काम का दायरा है, उनका जो काम का उद्देश्य है, वो लिमिटेड है और लोकल है, छोटा है। कोई संगठन अगर बहुत ज़्यादा ये कहे कि नहीं मैं लोकल नहीं हूँ, मैं स्टेटों में कई में हूँ या मैं पूरे देश के अंदर हूँ, तो उसके पास में एजेंडा नहीं है, उसके पास में कार्यसूची नहीं है, उसने पूरी सोसाइटी में कोई कार्यसूची नहीं बता रखी है और ना ही वो क्रियान्वयन कर रहा है, वो सिर्फ टाइम पास कर रहा है। टाइम पास मतलब अपने कार्यकर्ता को कहता है कि मैं 2005 में ऐसा कर दूंगा, पूरा सिस्टम बदल जाएगा। 2005 आने से पहले वो समझ जाता है नहीं होगा, तो फिर कहता है 2009 में मैं सारा चेंज कर दूंगा। उसके कुछ कार्यकर्ता छोड़ के चले जाते हैं जो समझ जाते हैं, कुछ नए आ जाते हैं। फिर उनको कहता है कि 2009 में नहीं, मैं 2014 में ऐसा कर दूंगा, फिर कहता है 2019 में कर दूंगा, फिर कहता है 2029 में कर दूंगा। वो डेट बढ़ाता जाता है। बेसिकली वो होगा नहीं। होगा इसलिए नहीं क्योंकि संगठन की एक लिमिटेशन होती है। संगठन के अंदर एक व्यक्ति होता है और व्यक्ति की सोच एक व्यक्ति के अनुसार होती है, व्यक्ति की सांघिक सोच नहीं हो सकती है। अगर पूरे देश के सिस्टम को आपने बदलाव करना है या पूरे सिस्टम, पूरे देश के सिस्टम में श्रमणों का फ़ायदा पहुंचाना है तो हर जगह हर क्षेत्र से सोच आनी चाहिए। हर जगह हर क्षेत्र से अगर सोच आएगी और वो सोच सामूहिक रूप से पास होगी तो जुड़ाव होगा। पर कोई व्यक्ति आदेश कर दे कि जुड़ जाओ तो हमारे लोग व्यक्ति की नहीं मानते। ये उनके खून के अंदर है, क्योंकि वो सांघिक लोग रहे हैं, संघ में चलने वाले लोग रहे हैं, पंचायत में चलने वाले लोग रहे हैं, इसलिए वो हाँ हाँ तो करते रहेंगे इस उम्मीद में कि शायद कुछ हो जाए, पर जुड़ते नहीं हैं मन से, क्योंकि वो संघ के अधीन काम करने वाले लोग हैं, व्यक्ति के अधीन काम करने वाले लोग नहीं हैं। ये बात संगठनों के जितने लीडर हैं उन सबको अच्छी तरह पता है, वो सब जानते हैं। पर सांघिक स्ट्रक्चर को बनाना मुश्किल काम है। वैसे तो बहुत आसान है, पर शुरुआत मुश्किल इसलिए है क्योंकि व्यक्ति को अपनी सारी चीज़ें छोड़नी पड़ती हैं, दूसरे की नहीं। आप अपने लोभ छोड़िए, आप अपनी लालच छोड़िए, अपना मंच माला पद पोस्ट छोड़िए, अपना बहुत ज़्यादा बोलने का जो आपको उठाव आता है, अंदर से निकलता है कि मैंने तो बहुत बोलना है, बहुत ज़्यादा बताना है और मैं इतना ज्ञानी हूँ, वो छोड़ना पड़ेगा आपने। आपको संघ के आगे सरेंडर करना पड़ेगा, संघ के आगे आपको पूरी तरह से झुकना पड़ेगा, संघ नमामि करनी पड़ेगी, अपने साथियों को आपको सर कहना पड़ेगा, अपनी बहनों को आपको बहन जी कहना पड़ेगा, आपको ज़मीन पे बैठना पड़ेगा। आपका पद पोस्ट जो भी रहा है, सरकारी या कहीं कोई बिजनेस में या कुछ भी, या पैसे वाले हैं या विद्वान हैं, वो सब आपको छोड़ना पड़ेगा। छोड़ने का मतलब ये नहीं कि हम ये कह रहे हैं कि आप हैं नहीं ऐसे, आप हैं ऐसे, पर संघ के अंदर आप इसको शो नहीं कर सकते, संघ के अंदर दिखा नहीं सकते। जो भाषण देना है तो उस भाषण में आप मैं मैं नहीं कर सकते। भाषण के अंदर आप मैं मैं करोगे तो पकड़े जाओगे। अगर आप ये कहोगे मेरा नाम ये है, मेरा पद ये है, मेरा पोस्ट ये है, और उसके बाद भाषण स्टार्ट करोगे तो पता चल जाएगा कि अभी आप मैं से बाहर नहीं निकले, अपने पद पोस्ट से बाहर नहीं निकले, अभी आपको अपना प्रचार प्रसार करने में ज़्यादा लगी हुई है, संघ आपको समझ में नहीं आता। तो यहाँ बिना नाम बताए आप स्टार्ट करें और बिना समय गवाए आप <clears throat> संघों को ज़रूरी बात बताएं और जितने कम शब्दों में बताएं और जितना कम समय संकल है उतना बेहतर है। यहाँ कोई भाषण की प्रतियोगिता तो होती नहीं, तो ये सब चीज़ें छोड़नी पड़ती हैं। फिर यहाँ दिन रात काम करने की प्रतिज्ञा करनी पड़ती है। आपने दिन रात दिन रात यहाँ काम करना है और उसकी प्रतिज्ञा करनी पड़ेगी। काम कोई भी आए तो काम करने के लेवल हैं, आप कितना काम कर सकते हो संघ को बता दीजिए, संघ मना नहीं कर सकता। आप देश में काम करें, विदेश में काम करें, पूरे भारत में करें, अपने स्टेट में करें, अपने मंडल में करें, अपने ज़िले में करें, अपने कस्बे में करें, अपने गांव में करें, अपनी कॉलोनी में करें, अपने ऑफिस में करें, जहाँ काम करते हैं वहाँ करें, उपट्ठाक बन जाएं। उपट्ठाक का मतलब सेवक, उस जगह का सेवक बन जाएं और लोगों को जोड़ना शुरू करें। क्षमता आपकी है कि आप कितना काम कर सकते हैं, संघ मना नहीं करता। संघ तो बड़ा खुश होता है इस बात से कि भाई काम करने वाला ज़्यादा क्षमता के साथ काम करता है। कोई आदमी कितना काम कर लेगा, यहाँ साढ़े छः लाख गाँव हैं, व्यक्ति गाँवों के नाम याद नहीं कर सकता। अगर कोई ये सोचे कि मैं साढ़े छः लाख गाँव का नेता बनना चाहता हूँ या साढ़े छः लाख गाँव में काम करना चाहता हूँ, तो एक गाँव में अगर एक दिन जाएगा तो साढ़े छः लाख दिन चाहिए उसको, और आने जाने में समय लगता है वो अलग, और एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं। तीन सौ पैंसठ का मतलब है कि अगर कोई व्यक्ति अगर तीन हज़ार पाँच सौ साठ दिन अगर रहता है, ती, ती, तीन सौ पैंसठ, तीन हज़ार छः सौ पचास दिन रह रहता है तो दस साल पूरे हो जाते हैं। यानी सौ साल अगर वो जिएगा तो सिर्फ पैंतीस हज़ार छः सौ दिन जी पाएगा, छत्तीस हज़ार पाँच सौ दिन। तो छत्तीस हज़ार पाँच सौ दिन में सौ साल पूरे हो जाते हैं और गांव है छः लाख, तो भाई तुम तो गांव को नाम भी याद नहीं कर पाओगे इतने समय में। तो कोई आदमी ये सोचे कि मैं तो संघ की कौली भर लूँ, अब मैं तो संघ में चारों तरफ छा जाऊँ, अच्छी बात है छा जाओ, पर सबकी लिमिट है। इसलिए एक व्यक्ति, दो व्यक्ति, दस व्यक्ति, पचास व्यक्ति पूरे देश के सांघिक काम को नहीं कर सकते, हजार व्यक्ति भी नहीं कर सकते। सारे व्यक्ति चाहिए और सब अपना अपना काम बांटें और अपना अपना काम लगन के साथ करें तो बन सकते हैं। और नेता बन के करोगे क्या? संघ में नेता नहीं होता, ना पहले कोई नेता था, ना अब कोई नेता है, ना बाद में है। इसलिए ये भी गुण मानना पड़ता है कि अगर नेतागिरी का गुण है तो वो आपको कार्यकर्ता में बदलना पड़ेगा। झोला उठाओ घर घर जाओ, झोला उठाओ घर घर जाओ। अगर झोला उठा के घर घर जाने की कुवत है, अगर झोला उठा के घर घर जाने की क्षमता है, अगर झोला उठा के घर घर जाने में मन लगता है तो तो संघ में काम कर सकता है। और सोचे कि कोई मेरे इशारे पे आके काम करे और झोला उठाए मेरा कोई और और साइकिल चलाए कोई मेरी और, तो संगी नहीं बन सकता। अच्छा नेता तो बन सकता है, अच्छा राजनीतिक तो बन सकता है, एमपी एमएलए तो बन सकता है, पर संगी नहीं बन सकता। संगी बनने की तो बड़ी सारी शर्तें हैं कि आपको सरलतम जीवन के साथ जीना है और सरलतम जीवन में रहना है। आपका ऊंचा मकाम, ऊंचा स्टेटस बहुत अच्छी बात है, पर संघ में नहीं चलता। संघ में तो आपके कर्म का स्टेटस चलता है। आपने संघ में काम कितना किया, संघ में सेवा कितनी की, ये स्टेटस आपका चलता है। आप क्या हो क्या नहीं हो, अच्छी बात है समाज के लिए, बहुत ऊंचे ऊंचे लोग होने चाहिए, पर संघ में आके अगर ऊंचाई दिखाता है तो फिर ऐसे ही समझो जैसे कोई पहाड़ के आगे आके ये कहता है कि मैं पहाड़ से ऊंचा हूं, क्योंकि संघ तो सबसे ऊंचा है। संघ इतना ऊंचा है कि कोई व्यक्ति कितना ही ऊंचा हो जाए वो हमेशा संघ के नीचे ही रहेगा। संघ को समान जो नम, नमामि है वो करनी ही पड़ेगी उसको, और अगर संघ को नमामि नहीं करता है तो वो संघ के काम का है नहीं, वो बेसिकली फिर किसी के भी काम का नहीं है। तो इसलिए विरोध आता है, विरोध आना अच्छा है। जब विरोध आता है तो हमको ये पता चलता है, क्योंकि समर्थन तो जाहिर सी बात है, संघ में जो काम करता है वो संघ का व्यक्ति है तो संघ का समर्थन करेगा, ये उसका कर्तव्य है, ये उसकी ड्यूटी है कि वो संघ का समर्थन करे और संघ के लिए जिए और संघ के लिए मरे। पर संघ का अगर विरोध नहीं आया तो इसका मतलब ये है कि जो संघ की विचारधारा है वो विचारधारा क्रांतिकारी नहीं है। इसलिए जितना ज़्यादा विरोध होता है हम उतना ही ठीक जा रहे हैं रास्ते पर। और विरोध हमारे ही लोगों से आ रहा है, हमारे ही श्रमणों से आ रहा है, तो बिल्कुल ठीक जा रहे हैं, हम 200% ठीक जा रहे हैं। क्योंकि विरोध कर क्यों रहा है, अगर आप ये देखोगे, ये चेक करोगे, भाई विरोध क्यों कर रहा है, तो किस बात पर विरोध कर रहा है, तो आप उनसे पूछो तो क्या कहेगा, ऐसी ऐसी बातें कहेगा कि आप हंसते हंसते आपके पेट में बल पड़ जाएंगे। व्यक्तिगत कोई कमी निकालेगा, किसी न किसी व्यक्ति में कमी निकालेगा, तो उसको एक झटके में कह दो कि हमारे यहाँ व्यक्तियों में कमी निकालने को पागलपन कहते हैं। हमारे यहाँ व्यक्तियों में कमी निकालने का मतलब है कि आप खुद व्यक्तिवाद में हो, इसलिए व्यक्ति देख रहे हो आप। जब आप व्यक्तिवादी होते हो तब आपको संघ में व्यक्ति दिखाई देता है, पर जब आप सांघिक हो जाते हो, संघवाद में आ जाते हो, तो आपको फिर समूह और संघ दिखाई देता है। तो व्यक्ति की पहचान हो जाती है कि ये खुद व्यक्तिवादी है, इसलिए ऐसा बोलता है। तो लोग कहते हैं जी चंदे के बिना चलेगा कैसे, बहाने हैं लोगों के, तो उनको एक झटके में कह देते हैं आओ भाई आके देख लो, आओ जाओ मेहमान बन के आ जाओ, विजिटर बन के आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, चार दिन के लिए संगी बन के आ जाओ, चेक कर लो कि कैसे काम चलता है, तो आपको संतुष्टि हो जाएगी। बताना क्या, देख लो तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि सारा खर्च संगी खुद उठाते हैं, अपना खर्चा खुद उठाते हैं, तो हमारा कोई फालतू खर्चा होता नहीं और सब बिल्कुल स्मूथ चलता है हमारा, बहुत प्यार से चलता है, सरलतम चलता है। तो किस बात का विरोध करेगा? तो विरोध करेगा जी, कहेगा अरे आप कल को पार्टी बना लोगे, तो अपने मन की बात बताता है, हमारे मन की नहीं है। हमारे मन की तो दस गोल्डन नियम में लिखी हुई है कि भाई हम कोई राजनीति में कभी नहीं जाएंगे। तो राजनीति में जाएंगे तो पार्टी बनाएंगे ना, जब हमको राजनीति में जाना ही नहीं है तो पार्टी क्यों बनानी है? राजनीति और पार्टियां तो हमारे कदमों के नीचे आएंगी जब हम इकट्ठे हो जाएंगे, वो आके सलाम करेंगी। और ऐसा ही होता है। अगर किसी को यकीन नहीं है तो जो कर्नाटक के अंदर अभी आपने देखा होगा, जो लिंगायत के लोग हैं, लिंगायत का जो समूह है, जो गढ़ है, वो सारे के सारे लोग वहाँ नेता झुक के सलाम करने जाते हैं। जो मुस्लिमों के दरबार हैं, जहाँ मुस्लिमों के संघ हैं, उनको नेता नमस्कार करने जाते हैं। जो ईसाइयों के हैं उनको जाते हैं। जो बाबा आश्रम डेरे हैं हरियाणा के अंदर, उनको नमस्कार करने जाते हैं। जितने संत हैं उनके जो लोग हैं उन संतों के पास नमन करने जाते हैं। क्यों जाते हैं भाई? वोट तो कहीं ना कहीं व्यक्ति डालेगा ही, पर वो संघ है, संघ है इसलिए उनको नमस्कार करने लोग जाते हैं कि हमको समर्थन मिल जाए। तो संघ को सारे नमस्कार करने आते हैं। वो संघ की इच्छा है कि संघ क्या फैसला ले, कोई फैसला ले या न, या ना ले, वो उनके संघ जाने जैसा भी है। तो क्या विरोध करता है? तो विरोध कहता है, कहता है कि ये कल को इसमें से दो चार व्यक्ति नेता बन के फिर ऐसी हो जाएंगे, जैसा कि पिछले चालीस पचास साल में, साठ सत्तर साल में होता रहा है। लोग इकट्ठे हुए और एक व्यक्ति उसमें से कूद के किसी पार्टी वार्टी में चला जाता है, पार्टी बना लेता है, फिर वो कोई छोटा सा एमपी एमएलए बन जाता है और मूवमेंट खत्म हो जाती है।
तो उसको बताते हैं अरे भाई तेरा शक बिल्कुल ठीक हो सकता है और संघ का भी ऐसा ही शक है कि कुछ लोग कूद के जा सकते हैं, कुछ एम पी एम एल ए बनने के लिए जा सकते हैं, पर संघ ने तो रास्ता पहले ही खोल दिया, पूरा गेट खोल रखा है, जिसको जाना है जाओ, पर वो एक्टिव संघी नहीं रहेगा। हम किसी को इच्छा के बिना नहीं रोक सकते। और वैसे ही बाबा साहब Ambedkar ने संविधान बनाया और हम संविधान को मानने वाले हैं और संविधान में जो व्यवस्था है उसके अनुसार वहाँ लोग होने चाहिए और उनका रिजर्वेशन भी है। बेहतर है कि अगर संघी वहाँ जाएँ और संघ में संघी वहाँ जाके चुने जाएँ तो वो संघ की बात तो करेंगे कम से कम, और संघ की बात ना भी करेंगे तो समण लोगों के अहित की बात तो नहीं करेंगे। इतनी शर्म तो आएगी कि भाई समण संघी है तो समण संघी के हित में कोई बिल पास ना हो जाए तो अच्छी बात है, जाओ। तो रो तो इसमें रो रोकना क्या, क्या करना क्या नहीं करना है। तो फिर वो कहते हैं अरे नहीं जी वहाँ ना बेइज्जती होती है। और ये बड़ा नेताओं का एक सामने नहीं कहता कोई, पर हम पीछे से जो फॉलोअप लेते हैं उसमें कहते हैं जी हमारी बड़ी बेइज्जती होती है। तो हम कहते हैं भाई तुम्हारी बेइज्जती होती है, तुम तो चिल्लाते हो पूरे दिन कि तुम्हारी कोई इज्जत नहीं है, तुम्हारी जितनी वीडियो आती है, जितने भाषण आते हैं, तुम उसमें पूरे दिन रोते रहते हो, तुम हमेशा ये कहते हो हमारी तो कोई इज्जत नहीं है, हमारी तो इज्जत उतार दी, हमें तो कोई कुछ समझता नहीं है। फिर तुम्हारी बेइज्जती कौन करता है? जब तुम्हारी इज्जत ही नहीं है तो जिसकी इज्जत नहीं है उसकी बेइज्जती कौन करता है? तो हमको समझ में आती है बात। दरअसल वो कौन सी बेइज्जती को कहते हैं समण संघ में? वो समण संघ में कहते हैं हमको बुलाइए, हमको बीच का मंच दीजिए, हमारा नाम छापिए, हमारा अपने उस पर फोटो छापिए, हमको मुख्य अतिथि, विशेष अतिथि, स्पेशल अतिथि, स्पेशल इनवाइटी, स्पेशल भाषणबाज, स्पेशल स्पीकर कुछ हमको दीजिए और फिर हमारा इंतजार कीजिए। आप सभा लगाइए, अपने लोगों को सबको बुलाइए, हम सज धज के गाड़ी से उतर के आएंगे ठीक दो बजे, और दो बजे आने के बाद में हमें सीधा वहाँ बिठाइए और हम कहेंगे हमारे पास ज़रा टाइम का अभाव है, हमको वहाँ एक मीटिंग में और जाना है, हमारा हवाई जहाज़ उड़ने वाला है, हमको पहले बुलवा दीजिए, और हमको पहले नहीं बुलवाए तो हम चले, और वहाँ आपको बुलवाया जाए और फिर आपने जितना भी मनगढ़ंत सुना है, पढ़ा है, या जो अपनी स्तुति है या मैं मेरा जो आपने बोलना है वो धाड़ धाड़ के आप जाएंगे, और फिर मजबूरी में हमारे लोगों को ताली बजनी चाहिए, अगर ताली नहीं बजी तो बेइज्जती है। और उसके बाद फिर आप वहाँ से सीना तान के निकल जाएंगे और वहाँ से वीडियो फोटो ले जाके दुनिया में कहेंगे कि हमने तो इतने सारे लोगों को संबोधित किया। ये संघ में नहीं होता। अगर इसको बेइज्जती मानते हो तो भाई ये वास्तव में बेइज्जती है, क्योंकि संघ में संघ का काम करने वाले लोग जो संघ का विचारधारा सीख गए हैं, जो संघ में प्रैक्टिस करते हैं, जो संघ में रोज चार चार पाँच पाँच आठ आठ घंटे लगाते हैं, जो विचारधारा को फलीभूत कर रहे हैं, जो विचारधारा को परिपक्व कर रहे हैं, उनको मौका मिलेगा, या जो संघ के बारे में श्रमण शब्द का अर्थ नहीं जानता उसको मौका दें हम।
क्योंकि संघों का जो काम है वो संघियों से चलता है, असंघियों से नहीं चलता। असंघी अगर यहाँ आएगा तो क्या करेगा आगे? भाई अगर आपको कोई काम करना है, आपको इज्जत पानी है तो काम करो ना। काम तो करा आपने नेता बनने का, काम तो करा आपने चंदा खाने का, काम तो करा आपने दलाली का, काम तो करा आपने पूरी ज़िंदगी सरकारी नौकरी में मलाई खाने का, और हमसे आगे कहते हो कि समण संघ इज्जत नहीं करता। एक ऐसा किस्सा बता दो जब किसी मेहमान का, जब कोई यहाँ आया हो और समण संघ ने उसकी बेइज्जती की हो। सर कह के बात करते हैं, कोई किसी संगठन में किसी को सर नहीं कहता, पर यहाँ नियम पास है कि व्यक्ति कोई भी हो उसको सारे सर कह के बोलते हैं। आपकी पोस्ट भले ही कुछ भी हो, आपका रुतबा भले ही कुछ भी हो, संघ में अगर कोई बड़े रुतबे वाला, बड़ी पोस्ट वाला व्यक्ति है तो भी आपको सर कहता है। अस्सी साल का बूढ़ा भी आपको सर कहता है। कौन सी बेइज्जती करते हैं भाई? सारी महिलाओं को बहन जी कह के बोलते हैं, दुनिया में कोई बहन जी नहीं बोलता, पर यहाँ सब, और कई बार तो हमारे संगी इतना जोश में होते हैं कि अपनी पत्नी को भी बहन जी बोल जाते हैं। इतना अच्छा सिस्टम, इतना बढ़िया सिस्टम आपको कहाँ मिलेगा? इसमें कौन सी बेइज्जती होती है? पर हमको समझ में आता है। ये ठीक ऐसे है जैसे एक अभी कहानी सुना रहे थे कि भाई झारखंड के अंदर, छत्तीसगढ़ के अंदर कहीं पर कुछ प्रथा है कि वहाँ पर जब दामाद घर पे आता है और दामाद को आपने खूब बढ़िया खाना बना के देसी घी का और दूध का और मलाई का और सब्जियों का खिलाया और खूब एक से एक बढ़िया चीज़ें आपने बादाम काजू किशमिश खिलाए, पर फिर भी वो दा, दामाद और उसकी जो पत्नी है वो कहती है जी आपने हमारे पति की दामाद की इज्जत नहीं की। भाई इज्जत कैसे होती है? तो कहते हैं जी वो सौ रुपये का पौवा और वो दो बीस रुपये का चाहे सड़ा हुआ गोश्त है वो खिला दो, बस उसी में इज्जत है। मतलब वो सौ रुपये, वो जो हज़ार रुपये के बादाम काजू खा गया वो बेइज्जती है, और जो सौ रुपये का वो सड़ा हुआ मांस खाया और जो देसी दारू पी है उसमें इज्जत है। तो दिमाग में ऐसी ऐसी बातें होती हैं जिनका कहीं कोई लेन देना नहीं, पर समण संघ में एक भी केस ऐसा नहीं है कि जब कहीं बेइज्जती की हो। जो लोग समण संघ में आते हैं और जाते हैं और जिनको कोई बहाना नहीं मिलता वो यहाँ उल्टे सीधे इल्ज़ाम लगाते हैं और कहते हैं कि जी ऐसा है वैसा है वैसा है, पर सामने नहीं आया कोई भी आज तक। संघ के सामने, संघ का सामना करने के लिए, संघ पे आरोप लगाने के लिए, संघी पे आरोप लगाने के लिए कोई नहीं आया, एक भी केस नहीं है। और कोई गलती से आ भी जाए तो वो मुंह की खा के जाता है, क्योंकि संघ के अंदर कोई कमी नहीं है। हर महीने संघ अपने आप को और प्योर और शुद्ध कर लेता है। ठीक वैसे जैसे जब हलवाई चाशनी बनाता है तो चाशनी बनाते समय उसमें दूध डालता है और दूध गंदगी की मैली को ऊपर ले आता है और वो पौनी से फिर उस मैली को निकाल के चाशनी को बिल्कुल शीशे की तरह साफ कर देता है। वैसे ही संघ हर महीने अपनी कमियां दूर करता है, उसमें अपनी चाशनी निकालता है और उसको बिल्कुल शुद्ध कर देता है। तो कोई क्या इल्ज़ाम लगाएगा, क्या करेगा? पर विरोध होगा। विरोध इसलिए होगा क्योंकि लोगों की इच्छाएं हैं जो संघ के रहते रहते पूरी होती दिखाई नहीं दे रही हैं। एक व्यक्ति कहता है कि मेरा एक बौद्ध कुछ संगठन बनाया हुआ है और 2007 से चल रहा है, तो 2007 में 10 का मतलब 3 और 23 16 साल हो गए, और 16 साल में वो समण संघ से सौ गुना पीछे है, जबकि समण संघ की तो संगतियाँ भी आरंभ हुई हैं। तो विरोध नहीं करेगा तो क्या करेगा? जो आदमी सोलह साल से मेहनत कर रहा है और संघियों ने आके दो साल में, ढाई साल में सौ गुना ज़्यादा काम कर दिया हो, जलन तो होती है। आदमी के सपने टूटते हैं। आदमी एमएलए, एमपी और मुख्यमंत्री बनने की धारा में होता है और संघ बीच में अड़ गया, पर संघ तो लड़ेगा भी और अड़ेगा भी। ये ये क्योंकि अस्तित्व का सवाल है, क्योंकि बच्चों की ज़िंदगी का सवाल है, क्योंकि हमारे बचने का सवाल है, इसलिए हम अड़ेंगे भी और लड़ेंगे भी और छोड़ेंगे नहीं जब तक हम जीत जीतेंगे नहीं। ये हमारी जिद है और इसी जिद को पूरा करने के लिए हम कमर कस के काम कर रहे हैं। मेरे अगर इस वक्तव्य में कहीं कोई त्रुटि हुई हो, कहीं किसी को कोई आहत हुआ हो, तो मैं संघ से और ख़ास तौर से अगर वो संघी नहीं है तो उस व्यक्ति से मैं क्षमा मांगता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। सुख दुख की बात तो ग्यारह फरवरी को ग्यारह फरवरी को तालकटोरा स्टेडियम में हम सब लोग मिल रहे हैं परिवार के साथ में, और उसमें अपना अपना खर्चा हम सबने जमा कराना है। वो खर्चा हम सब बता रहे हैं क्योंकि जो वेस्ट का खर्चा है वो तीन सौ पचास रुपये आ रहा है और जो यंग हैं उनका खर्चा एक सौ पचहत्तर रुपये आधा आ रहा है और जो छोटे बच्चे हैं दस साल से छोटे उनका पा उनका पच्चीस रुपये आ रहा है। ये खर्चा हमारा अपना खर्चा है जो हम वहाँ पूरे दिन खाएंगे, चाय नाश्ता कॉफ़ी वगैरह सब वहाँ लेंगे और वहाँ बैठेंगे, लाइट टेंट साउंड वगैरह जो भी कुछ है, कैमरे सैमरे वीडियो वगैरह, इन सब का पुलिस और सिक्योरिटी गार्ड और सफाई वाले वो सब का खर्चा वहाँ होता है। वो खर्चा मिनिमम खर्चे पे हम यहाँ काम कर रहे हैं ताकि सब लोग जुड़ सकें। और अगर कोई व्यक्ति अपना खर्चा ना दे सके तो वो बता दे संघ को। ऐसी भी यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जो दूसरे का खर्चा बिना बताए उठा लेते हैं, पर संघ को पता चल जाए जो व्यक्ति अपना खर्चा नहीं दे दे सकता है वो भी आए। परिवार में सभी अपने परिवार के साथ आए, बड़ी पारिवारिक बहुत बढ़िया माहौल रहेगा, खूब एक दूसरे को मिलेंगे, वहाँ फ़ोटो वगैरह खिंचवाएंगे, बातचीत होगी, जो अच्छे अच्छे तरह के लोग हैं, कुछ गाना कुछ जो कविता है वो सब होगी, अलग अलग चीज़ें वहाँ बनेंगी, बहुत बढ़िया वहाँ माहौल रहेगा, इसलिए सब लोग आएँ।